और कश्मीर के हाल का जायसा लेने के लिए 25 राजनेकों की टीम श्रीनगर के दौरे पर है आज सुबह टीम श्रीनगर पहुंची और इस वक्त डल लेक में मौझूद है देखे डल लेक की खुबसूरती अपने आप में काफी है जो कोई भी श्रीनगर आता है जो कोई भी कश नेकों का ये प्रतिम भी मंडल है जो की कश्मीर दौरे पर आया है इसे पहले भी दो बार डेलिगेशन से अलग अलग देशों से आ चुके हैं और यहां के हालात को जाने की कोशिश कर रहे हैं लोगों से मुलाकात कर रहे हैं इस बार का जो प्रतिम भी मंडल है वो यहां क तीसरा विदेशी डेलिगेशन है जो कश्मीर आएगा और यहां पर हालात का जाइजा जमीन पर लेगा पहले जो दो बाहर के देशों के डेलिगेट्स का दल कश्मीर आया था उन पर कई सारे सवाल उठाए गए थे कि वो श्रीनगर के बाहर नहीं गए लेकिन तीसरे ट्रांस्पोर्टरों और पत्रकारों से भी मिलेंगे और साथ ही साथ जमू जाकर वहां पर कश्मीरी पंडितों के साथ और बार अस्यूसेशन के इलावा जमू कश्मीर सरकार के अधिकारियों से भी मिलेंगे यह डेलिगेशन जमू कश्मीर के अलग-अलग राजनितिक द देलिगेट्स है उनका कश्मिर दोरा काफी महतपून माना जा रहा है तारिक लोन के साथ अश्रफवानी स्रीनगर आज तक और इस वक्त हमारे साथ जोड़े हैं हमारे समधता अश्रफवानी अश्रफ तस्वीरे आ रही है सीधे श्रीनगर से हम देख रहे हैं जो विदेशी डेलिगेशन है यहाँ पर इस वक्त शिकारे में हैं और लुट्व उठा रहे हैं डल जील का लेकिन इसके बात का उनका क्य कारिकर्म रहने वाला है जबकि दूसरा डल जो है जिसको आप अभी डल जील में देख रहे हैं वो फिलहाल डल जील में जमीनी हालात का याइज़ा लेने के लिए यहाँ पर डल के सेर पर निकला है पहला डल जो आया था विदेशी राजनेकूं का उनको भी डल की सेर कराए गए थी लेकिन यहाँ पर जो आज सेर कराए जा रही है इन राजनेकूं की इनको मौका मिलेगा जो कश्मिर में हाउस बोट चलाने वाले लोग हैं जो शिकारा चलाने वाले लोग हैं उनसे विच पारियों का संगठन है, ट्रांस्पोर्टरों का संगठन है, उनसे भी विचार विमर्श करके कश्मीर के हालात का जाइजा ले लेंगे, क्यूंकि जिस अंदाज से विदेशों में कश्मीर की स्थितिक को लेकर अनुछे 377 के बाद एक बड़ी मुहिम चलाई जा रही है, उस आपको पसंद आया होगा, लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले